हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है LearnIT के एक और नए वीडियो में। और बिना टाइम वेस्ट किए चलिए नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज हम बात करेंगे Topic 4 के बारे में, जो कि है SPORTS AND NUTRITION का। तो अब हम पढ़ते हैं SPORTS NUTRITION के बारे में, जो कि पहला टॉपिक है आपके इस पूरे वीडियो का। तो इसमें बात करते हैं कि SPORTS NUTRITION है क्या है, ये पढ़ाई है या प्रैक्टिस है न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स के बारे में, जो कि SPORTS पर्सन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि SPORTS पर्सन को क्या खाना चाहिए, कैसे न्यूट्रिएंट्स लेना चाहिए, कौन सा फ्लूइड लेना चाहिए, वाटर कितनी क्वांटिटी में लेना चाहिए अपने SPORTS के लिए। अगर कोई SPORTS पर्सन को एक्सीलेंस अचीव करना है, मतलब उसका गोल अचीव करना है, तो उसको SPORTS NUTRITION का भी ध्यान रखना पड़ेगा, मतलब खाने पीने का भी ध्यान रखना पड़ेगा। अब अप्रोप्रिएट प्रपोर्शन मतलब हर एक चीज़ एक इंपॉर्टेंट प्रपोर्शंस में होनी चाहिए, क्वांटिटीज़ में होनी चाहिए। जैसे कि vitamins, minerals, carbohydrate, fats, proteins और फाइबर्स अपनी अपनी अमाउंट में बिल्कुल होने चाहिए एक SPORTS पर्सन की diet के अंदर या खाने के अंदर। क्योंकि SPORTS पर्सन क्या करता है, high amount of physical activity करता है, मतलब वो दौड़ भाग करता है, एक्सरसाइज करता है, खेलता है, कूदता है, जिसके कारण उसकी जो एनर्जी है वो हमेशा क्या होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए। उसको मेंटेन करने के लिए हमको SPORTS NUTRITION यूज़ करना पड़ता है या SPORTS का जो भी न्यूट्रिशनल प्लान्स हैं उसको देने पड़ते हैं। अब होता क्या है कि जितने भी SPORTS पर्सन हैं वो जब भी ट्रेनिंग करते हैं तो वो कुछ फ्लूइड्स और इलेक्ट्रोलाइट्स को यूज़ करते हैं, मतलब कुछ सॉल्ट को लूज़ करते हैं, वाटर को लूज़ करते हैं, जो अगर गलती से भी अगर ज़्यादा क्वांटिटी में लूज़ हो जाएंगे तो उसको रिप्लेस करना पड़ेगा, मतलब वापस से रिप्लेनिश करना पड़ेगा या भरना पड़ेगा। इसीलिए जो SPORTS पर्सन है उसको अच्छी तरीके से या इनफ अमाउंट में वाटर का कंजप्शन करना चाहिए और इलेक्ट्रोलाइट्स का मतलब सॉल्ट्स का भी यूज़ करना चाहिए, जिससे वो ट्रेनिंग में क्या कर सके, पीक अचीव कर सके या एक्सीलेंस अचीव कर सके। तो अब हम बात करते हैं कि diet का क्या इफेक्ट पड़ता है किसी SPORTS पर्सन या एथलीट की परफॉर्मेंस के ऊपर। तो पहले बात करते हैं एक प्रॉपर diet है क्या। एक प्रॉपर diet ऐसी चीज़ है जिसमें आप सभी तरीके की चीज़ें अप्रोप्रिएट मतलब लिमिटेड और एडिक्वेट मतलब इनफ अमाउंट में लेते हैं और कुछ ड्रिंक्स भी लेते हैं उसके साथ जो आपको क्या प्रोवाइड करता है, nutrition और एनर्जी प्रोवाइड करता है, जिससे आपके बॉडी सेल्स मेंटेन रहते हैं, टिश्यूज़ मेंटेन रहते हैं और ऑर्गन्स अच्छी तरीके से वर्क कर सकते हैं और अल्टीमेटली आपकी नॉर्मल ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए बहुत एसेंशियल होता है। तो ये होती है हमारी एक प्रॉपर diet. तो अब बात करते हैं हम SPORTS पर्सन और एथलीट को क्या करना पड़ता है, क्योंकि ये दिन भर या बोलते हैं कि हम रेगुलर एक्सरसाइजेस करते हैं, रेगुलर ट्रेनिंग करते हैं, जिसके कारण इनकी एक्टिविटीज़, फिजिकल एक्टिविटीज़ और एंड्योरेंस क्या हो जाता है, बढ़ जाता है SPORTS के लिए। तो इनको खाना भी क्या होना चाहिए, बिल्कुल balanced diet होना चाहिए, जिसमें हर चीज़ एक प्रॉपर अप्रोप्रिएट प्रपोर्शन में होनी चाहिए और एडिक्वेट होनी चाहिए। नेक्स्ट है, किसी भी क्वालिटी, SPORTS की क्वालिटी या पर्सन की क्वालिटी उसके खाने की क्वालिटी पे डिपेंड करती है। नेक्स्ट बात करते हैं कि क्योंकि SPORTS diet क्या होना चाहिए, बिल्कुल करेक्ट प्रपोर्शन में होना चाहिए, तो उसके अंदर carbohydrate, fats, proteins, minerals और सॉल्ट का कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होना चाहिए, बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए। सभी एक इक्वल प्रपोर्शन में होने चाहिए जितने रिक्वायर्ड है। और ये सब मिलके क्या बनाते हैं, एक न्यूट्रिशनल diet बनाते हैं जो SPORTS पर्सन का परफॉर्मेंस क्या कर देगा, एनहेंस कर देगा।
तो अब हम बात करते हैं कि diet किन फैक्टरों पे अफेक्ट करता है। तो पहला ये है कि एज, सेक्स और बॉडी सरफेस की जहाँ तक बात करते हैं, मतलब अगर कोई person age to age different होता है, मतलब छोटे से लेकर हम बड़े तक बात करते हैं, from youngster to the aged person, तो वहाँ पर जो फैक्टर्स होते हैं वो डिफरेंट हो जाते हैं। जैसे कि अगर एक यंगस्टर की बात करें तो उनको खाना बहुत क्वालिटी में भी चाहिए और क्वांटिटी में भी चाहिए। वहीं पर ओल्डर पर्सन की बात करते हैं तो उनको लेस क्वांटिटी चाहिए और उनको फैट भी कम होगा तो आसानी से वो खाना खा लेंगे, तला गला उनको ज़्यादा पसंद नहीं आता है जैसे जैसे एज बढ़ती आती है। सेकंड बात करते हैं तो टाइप्स और ड्यूरेशन ऑफ एक्टिविटी। इसका मतलब ये है कि आप जो भी एक्टिविटी कर रहे हो, मतलब आप अगर एक्सरसाइज कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपकी diet क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और अगर आप फ्री बैठे हो, कुछ नहीं कर रहे हो, तो आपको खाने का इतना इच्छा नहीं होगी। नेक्स्ट बात करते हैं eating habits and social custom. अगर आपके कुछ तरीके हैं, जैसे कि टीवी के सामने अगर आप खाना खाते हो या वर्क करते हुए खाना खाते हो या मैं कॉमन बैठ के खाना खाते हो, तो भी खाना खाने के क्या हो जाते हैं, तरीके चेंज हो जाते हैं और आपका diet सिस्टम थोड़ा चेंज हो जाता है। वो डिपेंड करता है आपके एनवायरनमेंट पे, आपके आपने अपना घर में एनवायरनमेंट या आप जहाँ पर वर्क करते हैं, काम करते हैं, वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा बना रखा है। नेक्स्ट है क्लाइमेटिक फैक्टर्स। क्लाइमेटिक फैक्टर का मतलब है कि हर एक सीज़न में अलग-अलग खाना बनता है, अलग-अलग diet सिस्टम होता है। तो डिपेंड करता है कि समर में आपका खाने का तरीका अलग हो सकता है या खाने का diet अलग हो सकती है, और वहीं पर विंटर की diet अलग हो सकती है। हेल्थ स्टेट, लास्ट पॉइंट आता है हेल्थ स्टेटस और ग्रोथ। अगर आपका हेल्थ स्टेटस बहुत अच्छा है तो आपकी diet भी क्या होगी, बहुत अच्छी होगी, आपको खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर आप अनहेल्दी हैं, आपको अच्छा नहीं लग रहा है, तो ऑब्वियसली आपकी जो diet लेवल हो जाएगी वो नीचे गिर जाएगी। तो अब हम बात करते हैं pre, during, post competition fluid और मील इनटेक के बारे में। मतलब जो SPORTS पर्सन है वो पहले SPORTS कंपटीशन के पहले, दौरान और बाद में क्या-क्या ले सकता है या क्या लेता है और क्यों लेता है। तो पहली बात करेंगे हम प्री कंपटीशन के पहले बारे में, मतलब जो कंपटीशन के पहले लिया जाता है। अब बेसिक गोल क्या है ट्रेनिंग का या कंपटीशन का, उस समय हमको क्या चाहिए, हमारी बॉडी के अंदर फुल एनर्जी चाहिए। मतलब बॉडी के मसल्स के अंदर carbohydrates का पूरा स्टोर होना चाहिए, लीवर के अंदर कार्बोहाइड्रेट का स्टोर होना चाहिए, ब्लड के अंदर ग्लूकोज स्टोर होना चाहिए। क्योंकि ये होगा तो ही हम क्या कर सकते हैं, देर तक लड़ सकते हैं किसी भी कंपटीशन के अंदर। नेक्स्ट बात करते हैं इससे होता क्या है। पहली बात तो हमें करते इसलिए कि हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी बनी रहे, हमको हमारी एक्सरसाइज करने में हमको हमारी कॉम्पिटिशन्स के लिए बूस्ट मिलता रहे, हमारा परफॉर्मेंस बढ़ता रहे, बॉडी के अंदर वाटर की क्वांटिटी अच्छी अमाउंट में रहे जिसके कारण सर्कुलेशन अच्छा रहे, हमारा जो मसल मास है, जो बॉडी वेट है वो प्रिजर्व रहे। नेक्स्ट बात करते हैं और अल्टीमेटली कंपटीशन के बाद में हमको स्पीडली रिकवर भी करना पड़ेगा किसी, किसी चीज़ से, किसी कंपटीशन से, उस एक्सरसाइज से, तो हम रेडी रहें। इसलिए भी हम क्या करते हैं, प्री कंपटीशन मील को यूज़ करते हैं कि हमारी स्पीडी रिकवरी हो जाए, नेक्स्ट कंपटीशन के लिए हम तैयार रहें।
अब हम बात करते हैं कि कंपटीशन के दौरान कौन-कौन सी चीज़ों का न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट होता है। अब देखा जाए तो हमें कंपटीशन के लिए कुछ ना कुछ खाना और पीना पड़ता ही है। अगर हम कंपटीशन की बात करें या ट्रेनिंग सेशन की बात करें तो हर एक डिफरेंट सर्कमस्टेंसेस में या अलग-अलग तरीके से अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स में हमको अलग-अलग तरीके का खाना और पीना लेना पड़ता है। अगर हम बात करें तो लाइट मील्स मतलब छोटे-छोटे से जो खाने होते हैं या मील्स के पोर्शंस होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं क्योंकि उसके अंदर carbohydrates प्रेजेंट होता है और carbohydrates हमेशा जेल फॉर्म में यूज़ किया जाता है क्योंकि डाइजेशन में हमारी बॉडी एनर्जी वेस्ट नहीं करती है। SPORTS ड्रिंक आप यूज़ कर सकते हो क्योंकि उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, सॉल्ट्स होते हैं जो आपकी बॉडी के अंदर हाइड्रेशन मतलब पानी की कमी को स्पीडली रिकवर करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं बहुत सारे जो एंड्योरेंस एथलीट्स होते हैं, मतलब जिनको बहुत देर तक दौड़ना पड़ता है या चलना पड़ता है, लड़ना पड़ता है, साइकिलिंग करनी पड़ती है, मतलब लॉन्ग समय तक आपको एनर्जी बचा के रखनी है, तो वो क्या करते हैं, वाटर को बहुत प्लेंटी पीते हैं, बहुत ज़्यादा पीते हैं, फ्रूट को बहुत सारा खाते हैं, जिसके कारण उनकी बॉडी के अंदर एनर्जी की सप्लाई बनी रहती है लंबे दौर के लिए। अगर आप बात करते हैं कि अगर आप एक्सरसाइज करते हैं दो घंटे से ज़्यादा, वो भी धूप के अंदर, तो आप सिर्फ पानी पे डिपेंडेंट नहीं हो सकते क्योंकि पानी आपके परफॉर्मेंस को लो कर देगा और आपकी रिकवरी को भी क्या कर देगा, कम कर देगा। अगर आप बात करते हैं कमर्शियल कार्बोहाइड्रेट ड्रिंक जो मिलती है, जैसे गैटरॉइड है एटसेट्रा है, उसको अगर आप यूज़ करते हो तो SPORTS या कंपटीशन के 15 से 20 मिनट पहले आप उसको यूज़ करेंगे तभी वो कुछ एनर्जी प्रोवाइड आपको आसानी से कर पाएंगे। आप इंस्टेंट पियेंगे तो उसको कुछ टाइम लगेगा वापस से बॉडी के अंदर बनने के लिए या यूज़ अप होने के लिए। तो अब हम बात करते हैं कि पोस्ट कंपटीशन मील मतलब कंपटीशन होने के बाद में हम क्या-क्या ले सकते हैं। तो nutrition से मिलता क्या है हमको, तो पहला हमारी बॉडी जल्दी से जल्दी रिकवर करती है, हमारी बॉडी हाइड्रेट हो जाती है, मतलब जो भी वाटर लॉस हुआ है, इलेक्ट्रोलाइट लॉस हुआ है, उसको वापस से हम ले सकते हैं अगर हम पोस्ट कंपटीशन मील को लेते हैं। तो हमारी बॉडी के अंदर जो एनर्जी लूज हो गई थी उसको हम वापस से क्या कर सकते हैं, रिफ्यूल कर सकते हैं या भर सकते हैं वापस से। लास्ट है बिल्डिंग मसल्स, मतलब जितनी भी मसल्स हमने उस कंपटीशन के अंदर उस एक्सरसाइज करते वक्त लूज करी है तो उसको हम गेन कर सकते हैं और हमारे फ्यूचर परफॉर्मेंस को हमको इंक्रीज करने के लिए या इम्प्रूव करने के लिए भी हमको पोस्ट कंपटीशन मील्स को यूज़ करना चाहिए या लेना चाहिए। ऐसा nutrition को हमको हमारे diet के अंदर डालना चाहिए। तो अब हम बात करते हैं डाइटरी सप्लीमेंट या फूड सप्लीमेंट के बारे में जो कि बच्चों के लिए। अब diet सप्लीमेंट है क्या या फूड सप्लीमेंट है क्या? ये ऐसा सब्सटेंस है जो आपके फूड के अंदर कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ diet या nutrition डाल देता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि प्रोटीन पाउडर मिलते हैं मार्केट के अंदर, vitamins की गोली मिलती है, हर्ब्स अमीनो एसिड के कैप्सूल्स मिलते हैं, एंजाइम्स के कैप्सूल्स मिलते हैं। अगर आप इनको क्या लेते हैं अपनी diet के अंदर यूज़ करते हैं तो इसको कहते हैं फूड सप्लीमेंट। अगर आप बात करते हैं खाने की, तो अगर आप balanced diet को रेगुलरली ले रहे हैं, मतलब सब चीज़ अप्रोप्रिएट अमाउंट में लेते हैं, उसको कंजप्ट करते हैं, तो आपको फूड सप्लीमेंट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब फूड, फूड सप्लीमेंट कौन से स्टूडेंट लेते हैं या कौन से चिल्ड्रंस लेते हैं या कौन से पर्सन्स ले सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो ऐसे पर्सन जिनको diet प्रॉपर नहीं है, मतलब जो क्या है खाना ढंग से नहीं खा रहे हैं या खाने के अंदर उनकी किसी चीज़ की कमी है, तो वो क्या कर सकते हैं, फूड सप्लीमेंट की तरफ शिफ्ट कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि क्या एडवांटेजेस है फूड सप्लीमेंट को लेने के लिए। पहला तो ये आपकी मसल स्ट्रेंथ को, एंड्योरेंस को और आपकी पूरी तरह से फिजिकल परफॉर्मेंस को बहुत ही ज़्यादा तरीके से बढ़ा देता है, मतलब कंट्रीब्यूट करता है उसके अंदर। सेकंड बात करते हैं फूड सप्लीमेंट और क्या करता है, तो आपके अंदर कुछ बीमारीज को या बहुत सारी चीज़ों को खाने के बाद जो बीमारी आ सकती है उसको भी क्या करता है, आपकी हेल्थ कंडीशन को भी अच्छा करता है और डिसीजेस को भी सही करता है। नेक्स्ट बात करते हैं प्रोटीन सप्लीमेंट के बारे में। तो जो प्रोटीन सप्लीमेंट जो डाइटरी प्रोडक्ट लेते हैं जैसे कि पाउडर, शेक्स या बार्स के फॉर्म में, तो उसके अंदर हाई क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स होते हैं जो क्या करते हैं आपकी प्रोटीन इंटेक को बूस्ट करते हैं और आपको अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन प्रोवाइड करते हैं। एडवांटेजेस के बारे में तो हमने बात कर ली, अब बात करते हैं कुछ डिसएडवांटेजेस के बारे में फूड सप्लीमेंट के। तो पहली बात करते हैं, अगर आप विटामिन ए कंटिन्यूसली लेते हैं तो ये आपकी बॉडी के अंदर टॉक्सिसिटी फैला सकता है, जैसे कि आपके लिवर को डैमेज कर सकता है, आपकी आंखों को ब्लर कर सकता है या विजन को ब्लर कर सकता है, सिर दुखा सकता है, आपकी हड्डियों में पेन हो सकता है, स्वेलिंग हो सकती है, सूजन आ सकती है, आपको नींद आने जैसे बहुत सारे लक्षण मिल सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि सप्लीमेंट आपकी जो मेडिकेशन है, आप जो दवाइयाँ रेगुलरली लेते हो उसके साथ भी छेड़छाड़ करता है या इंटरेक्ट करता है। अगर आप इसको सप्लीमेंट को मेडिकेशंस के साथ में लेते हैं तो आपको अनवांटेड साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं और आपकी जो मेडिसिन की एफिशिएंसी है उस पर भी इफेक्ट पड़ेगा, मतलब वो एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं फैट सोल्यूबल vitamins के बारे में। तो अगर आप फैट सोल्यूबल vitamins रेगुलरली लेते हैं या जितना आपको लेना चाहिए उससे ज़्यादा लेते हैं तो वो आपकी बॉडी फैट टिश्यू के अंदर एक्यूमुलेट हो जाएगा या इकट्ठा हो जाएगा। तो अब हम बात करते हैं इस टॉपिक के और इस पूरे चैप्टर के लास्ट टॉपिक के बारे में, जिसको कहते हैं प्रिकॉशंस। मतलब हमें फूड सप्लीमेंट को लेते वक्त क्या-क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए। तो पहला ये है कि अगर आपको पूरा बेनिफिट लेना है तो सबसे पहले डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें कि आप ये डाइटरी सप्लीमेंट ले सकते हैं कि नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं, जब भी आप सप्लीमेंट को लेते हैं तो परचेस करने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी आप इकट्ठी कर लें, फिर ही आप किसी चीज़ में इन्वेस्ट करें। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आप मेगा डोजेज लेते हैं, मतलब ऐसी चीज़ें जो आप बहुत ज़्यादा डोज में लेते हैं, जैसे कि एग्जांपल है विटामिन ए, विटामिन डी और आयरन, अगर किसी भी प्रोडक्ट में बहुत ज़्यादा डोजेज में है तो उसको मैं रिकमेंड नहीं करूंगा या कोई भी डॉक्टर रिकमेंड नहीं करेगा, क्योंकि वो क्या करते हैं आपको हेल्थ कंडीशन के लिए थोड़ी दिनों के लिए थोड़-, ज़रूर अच्छे होंगे, पर वो अल्टीमेटली टॉक्सिसिटी के सिम्टम्स भी बता सकता है, मतलब आपकी बॉडी के अंदर टॉक्सिक लेवल को बढ़ा सकता है। नेक्स्ट, अगर आप क्या करते हैं बहुत ही लंबे समय तक आप कुछ चीज़ लेते हैं या कोई सप्लीमेंट को आप चालू करते हैं लेना और आपको कोई साइड इफेक्ट दिखता है, मतलब अनप्लेसेंट सा साइड इफेक्ट दिखता है जिससे आपको कुछ अनकंफर्टेबल फील होता है, तो उसको लेना बंद कर दें। कभी भी अपने सप्लीमेंट को अपनी दवाइयों के साथ मिक्स ना करें।
और करें भी तो आप सबसे पहले अपने डॉक्टर को ये ज़रूर बताएं कि मुझे ये मेडिसिन चलती है या मुझे ये मेडिकेशन चलता है और क्या मैं इस सप्लीमेंट को यूज़ कर सकता हूँ इसके साथ, तो वो आपको अच्छा गाइड करेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, कभी भी कोई सेल्समैन और एडवर्टीजमेंट के झिलावे में या दिलासे में नहीं आना है, क्योंकि ऐसी कोई सी चीज़ नहीं बनी है जिससे किसी बच्चे के ब्रेन का विकास ज़्यादा हो जाएगा। सबका एक नॉर्मल पेस होता है जिससे वो डेवलप होता है, तो उसको बढ़ाने के लिए कुछ भी चीज़ नहीं बनी है अभी तक दुनिया के अंदर। नेक्स्ट, अगर आपके चाइल्ड के अंदर कोई nutrition की कमी है तो पहले उसको पता करें और तभी जाके उसके लिए कोई सप्लीमेंट रिकमेंड करें। लास्ट है कि परचेस करने से पहले ये देख लें कि जो भी चीज़ आप खरीद रहे हैं उसके अंदर कोई प्रिजर्वेटिव्स तो नहीं है, मतलब बहुत दिनों को कोई प्रिजर्व करी हुई चीज़ तो नहीं है, कोई फिल्टर्स तो नहीं है, और उसके अंदर कोई एडेड डिफरेंट काइंड की केमिकल शुगर्स तो नहीं है। इन सब का अगर आप बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके लिए ये प्रिकॉशंस लेने में और फूड सप्लीमेंट लेने में आसानी होगी और आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं होंगे। आशा है कि आपको सारे टॉपिक्स इजीली समझ में आ रहे होंगे। हम LearnIT पे आपके लिए ईजी और सिंपल लर्निंग मटेरियल बनाते रहते हैं, जिसके कारण आपकी लर्निंग और लिसनिंग कैपेबिलिटीज़ इंक्रीज होती रहेगी। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक हार्ड लगता है या कुछ टॉपिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप अपडेटेड रहें। Stay healthy, stay fit, bye bye.